वैसे तो आपने सिंघाड़े की बहुत सारी डिशेस खाई होंगी, लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सिंघाड़ा और बैंगन की ग्रेवी वाली सब्ज़ी, जिसे आप चावल के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और वैसे भी सिंघाड़ा हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो इसे हर रूप में खाते रहिए। तो खाने से पहले आप इसे बनाना होगा, तो चलिए बनाते हैं। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सारी सब्जियाँ ले लेंगे और इसे अच्छी तरह से वॉश कर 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 कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया है बैंगन, सिंघाड़ा, टमाटर, मूली, धनिया पत्ता और हरी मिर्च। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम मैंने वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। तो इसे हम अच्छी तरह से वॉश कर कर कट कर लेते हैं और सिंघाड़े का छिलका उतार लेंगे। तो यहाँ पर हम एक पैन लेंगे और इसे गर्म होने देंगे। जब ये गर्म हो जाए तब हम इसमें सरसों का ऑयल ऐड करेंगे और फिर इसमें हम पचफोरन और हरी मिर्च का छौंक लगाएंगे। हरी मिर्च और पचफोरन जब तक पट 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 ना कर ले तब तक इसे हम पकाएंगे। अब पचफोरन अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सिंघाड़ा को और इसे हल्का सा फ्राई होने तक हम कुक करेंगे। और पहले हम सिंघाड़ा ही ऐड करेंगे क्योंकि इसे पकने में भी थोड़ा समय लगेगा। अगर आप उबले हुए सिंघाड़े का यूज़ कर रहे हैं तो आप बैंगन और सिंघाड़ा को एक साथ भी ऐड कर सकते हैं, बट यहाँ पर आप कच्चे सिंघाड़ा का ही यूज़ करिएगा, वो बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। अब ये फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बैंगन और मूली और इसे में हम नमक ऐड कर कर इसे गलने तक कुक करेंगे। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे और इसे गलने तक ही कुक करेंगे। इसे हम कवर कर देते हैं और देखिए ये कुछ समय बाद कितनी अच्छी तरह से गल चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो मसालों में हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी और फिर हम इसमें ऐड करेंगे और हम इसी स्टेज पर इसमें ऐड कर देंगे टमाटर और धनिया का पत्ता, ताकि वो भी अच्छी तरह से गल जाए। इसे एक दो मिनट कुक करेंगे और फिर कवर कर कर इसे गलने तक कुक करेंगे।
तो देखिए अब गल चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर और जीरा काली मिर्च का पाउडर। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर इसे कवर कर कर हम तेल छोड़ने तक कुक करेंगे। तो लीजिए ये तेल छोड़ चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा चलाएंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। अगर आप ग्रेवी वाला खाना पसंद करते हैं तो आप उस पानी इसमें एक गिलास पानी ऐड करिएगा या फिर आप इसे इस तरह से भी खा सकते हैं। इसे हम कवर कर कर कुछ मिनट उबाल आने तक कुक करेंगे। ये बहुत ही पौष्टिक सब्जी है, आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि कैसा बना है। तो अब इसमें उबाल आ चुका है और इसे एक कलछी की हेल्प से थोड़ा सा मैश कर लेंगे। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म सिंघाड़ा और बैंगन की सब्जी। अब हमारी ये सब्जी रेडी हो चुकी है। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आप प्रोटीन के लिए नॉनवेज खाते हैं तो सिंघाड़ा और बैंगन की सब्ज़ी उससे अच्छा स्रोत है। आप इसे ज़रूर खाइए, अपने फैमिली खुद को खुश करिए। फिर हम इसे हरा धनिया से गार्निशिंग करेंगे। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म ग्रेवी वाली सिंघाड़े और बैंगन की सब्ज़ी। आप इसे एक बार ट्राई करिएगा। तो इसके लिए आपको इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी, जो कि सारे इंग्रेडिएंट्स ये हैं। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और हमें कमेंट कर कर बताएं कि कैसा बना है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें अगर आप फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए, क्योंकि अपना भारत स्वच्छ Bharat. Thank you, thank you for watching. Take care and NAMASKAR.